Hello friends, study with Mayank के Current Affairs सेशन में आपका स्वागत है। ये current affair SSC, banking, railway, state PCS, CDS, CAPF, NDA और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है 13 अप्रैल 2021। तो चलिए आज का Current Affairs शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? Option A 25 April, option B 12 April, option C 12 May, option D 10 जनवरी। देखिए, प्रत्येक साल मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 12 अप्रैल को मनाया जाता है। यह दिन जो है वो 1961 में यूरी गागरिन की ऐतिहासिक अंतरिक्ष यात्रा की वर्षगांठ के रूप में मनाया जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य सतत विकास लक्ष्य को प्राप्त करने में अंतरिक्ष के योगदान की ओर से पुष्टि करना है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी 12 अप्रैल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आईपीएल में मुंबई इंडियंस एवं चेन्नई सुपर किंग्स के बाद कौन सी टीम 100वीं जीत दर्ज करने वाली तीसरी टीम बन गई है? Option A Sunrisers Hyderabad, option B Royal Challengers Bangalore, option C Kolkata Knight Riders, option D Punjab Kings. देखिए, आईपीएल 2021 के तीसरे मैच में कोलकाता नाइट राइडर्स ने सनराइजर हैदराबाद को 10 रन से मात दी है। 188 रन के लक्ष्य को डिफेंस करके करने उतरी केकेआर ने एचआर, सॉरी आपका एसआरएच को है निर्धारित 20 ओवर में 5 विकेट पर 177 रन ही बनाने दिए और 2 अंक हासिल किए। यह केकेआर की 100वीं आईपीएल जीत रही। केकेआर आईपीएल, आईपीएल में सौवीं, सौवीं मैच जीतने वाली तीसरी टीम बनी और इससे पहले जो है आपके मुंबई इंडियंस एवं सुपर चेन्नई किंग्स इस लीग में 100वीं से ज्यादा मैच जीत चुके हैं। तो इसका सही आंसर होगा option C Kolkata Knight Riders. चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पंजाब सरकार ने कोरोना टीकाकरण अभियान के लिए किस अभिनेता को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? Option A Sonu Sood, option B Salman Khan, option C Ajay Devgan, option D Abhishek Bachchan. देखिए, पंजाब सरकार ने कोरोना टीकाकरण अभियान के लिए अभिनेता सोनू सूद को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। उन्होंने पिछले साल कोरोना वायरस संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए लगाए गए लॉकडाउन के दौरान प्रवासियों को उनके गृह राज्यों में पहुंचाने में मदद की थी। अभिनेता ने कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच हजारों जरूरतमंद लोगों को भोजन भी उपलब्ध कराया था। बता दें कि इससे पहले सोनू सूद प्रवासी रोजगार ऐप भी लॉन्च कर चुके हैं, जिसमें कोरोना काल में जॉब खो चुके लोगों के लिए पचास हजार से ज्यादा रोजगार के मौके दिए गए हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए सोनू सूद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
हाल ही में केंद्र सरकार ने कोरोना के उपचार में इस्तेमाल होने वाले निम्न में से किस दवा के निर्यात पर रोक लगा दी है? Option A FabiFlu, option B remdesivir, option C hydrochloro hydroxychloroquine, option D tocilizumab tocilizumab sorry. देखिए, जो आपका केंद्र सरकार ने जो है 11 अप्रैल 2021 को देश में कोविड 19 की स्थिति में सुधार होने तक रेमडेसिविर इंजेक्शन और इसके एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया है। केंद्र सरकार ने कहा है कि आने वाले दिनों में रेमडेसिविर की मांग में और वृद्धि होने की संभावना है और सरकार ने घरेलू निर्माताओं से इसके उत्पादन को बढ़ाने हेतु संपर्क किया है। केंद्र सरकार ने यह स्पष्ट किया है कि हालत सुधरने तक यह रोक लगाने का फैसला किया गया है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी रेमडेसिविर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से किस भारतीय अभिनेता को पर्यावरण संरक्षण के लिए गोल्डन ग्लोब ऑनर्स फाउंडेशन से सम्मानित करने की घोषणा की गई है? Option A Sonu Sood, option B Anil Kapoor, option C Pankaj Tripathi, option D Akshay Kumar. देखिए, पिछले काफी समय से दुनिया भर के सेलिब्रिटीज पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में काम कर रहे हैं। इन सेलिब्रिटीज में कुछ बॉलीवुड के सितारे भी शामिल हैं और लोगों के बीच पर्यावरण संरक्षण के लिए जागरूकता फैला रहे हैं। इन सितारों में दिया मिर्जा, अजय देवगन, अमिताभ बच्चन और अभिषेक बच्चन जैसे सितारों के नाम शामिल हैं। अब इस लिस्ट में अक्षय कुमार का भी नाम जुड़ गया है और उनके प्रयासों के लिए सम्मानित भी किया जा रहा है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी अक्षय कुमार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोविड 19 के प्रसार को रोकने के लिए 14 दिनों का मास्क अभियान लॉन्च किया है? Option A Bihar, option B Punjab, option C Orissa, option D Tamil Nadu. देखिए, उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने हाल ही में कोविड 19 के प्रसार को रोकने के लिए 14 दिनों का मास्क अभियान लॉन्च किया है। इस पहल का मुख्य उद्देश्य मास्क के उपयोग को एक आदत में बदलना है। यह कोविड 19 की वर्तमान वृद्धि को नियंत्रित करने में बहुत बड़ी भूमिका निभाएगा। साथ ही उड़ीसा राज्य सरकार ने उल्लंघनकर्ताओं के लिए जुर्माना एक हजार रुपये से बढ़ाकर दो हजार रुपये कर दिया है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी उड़ीसा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। विश्व होम्योपैथी दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? Option A 12 March, option B 10 April, option C 25 मई, ऑप्शन डी आपका है 18 जुलाई। देखिए, होम्योपैथी के महत्व और चिकित्सा जगत में इसके योगदान को उजागर करने के लिए प्रत्येक वर्ष 10 अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस का आयोजन किया जाता है। यह दिवस होम्योपैथी के संस्थापक doctor Christian Friedrich Samuel Hahnemann की जयंती को भी संदर्भित करती है। होम्योपैथी के संस्थापक और विभिन्न चिकित्सीय पद्धतियों के जन्मदाता डॉक्टर क्रिश्चियन हैनीमन का जन्म जो है वो आपका 10 अप्रैल 1775 को जर्मनी में हुआ था।
डॉक्टर क्रिश्चियन हैनीमन द्वारा होम्योपैथी की खोज 18वीं सदी में सदी के अंत के दशक में की गई थी। होम्योपैथी शब्द की उत्पत्ति दो ग्रीक शब्दों से हुई है, जिसमें होमोइस का अर्थ समान से तथा पेथोस का अर्थ दुख से है। यो सम यो सम समम समयति या समरूपता दवा सिद्धांत पर निर्धारित एक चिकित्सीय प्रणाली है। यह प्रणाली दवाओं द्वारा रोगी का उपचार करने की एक ऐसी विधि है जिसमें किसी स्वस्थ व्यक्ति में प्राकृतिक रोग का अनुरूपण करके समान लक्षण उत्पन्न किया जाता है, जिससे रोगग्रस्त व्यक्ति का उपचार किया जा सकता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी 10 अप्रैल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कौन से देश में स्थित भारतीय उच्चायोग के इंदिरा इंदिरा गांधी सांस्कृतिक केंद्र द्वारा आम जनता, आम जनमानस को संस्कृत सिखाने वाले एक ऐप लिटिल गुरु की शुरुआत की गई है? Option A Bangladesh, option B Britain, option C America, option D Singapore. देखिए, बांग्लादेश के ढाका स्थित भारतीय उच्चायोग के इंदिरा गांधी सांस्कृतिक केंद्र द्वारा आम जनमानस को संस्कृत सिखाने वाले एक ऐप लिटिल गुरु की शुरुआत की है। यह ऐप विश्व भर में विद्यार्थियों, धार्मिक विद्वानों, भारतविदों और इतिहासकारों के बीच संस्कृत भाषा को बढ़ावा देने के लिए भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद की ओर से चलाए जा रहे अभियान का हिस्सा है। लिटिल गुरु नाम का यह संवादात्मक ऐप संस्कृत सीखने को आसान और मजेदार बनाएगा। यह ऐप संस्कृत सीख रहे लोगों और संस्कृत सीखने की इच्छा रखने वाले लोगों को खेल, प्रतियोगिताओं, पुरस्कार जैसे आसान तरीकों से यह भाषा सीखने में मदद करेगा। इस ऐप को शिक्षा के साथ साथ मनोरंजन को ध्यान में रखकर डिजाइन किया गया है। भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद के मुताबिक दुनिया के उन विभिन्न विश्वविद्यालय ने इस लिटिल गुरु ऐप में रुचि जाहिर की है जहां संस्कृत पढ़ाई जाती है। माना जा रहा है कि भारत में संस्कृत भाषा की उत्पत्ति लगभग 3500 पूर्व 3500 पूर्व 3500 वर्ष पूर्व हुई थी। संस्कृत को लगभग सभी भारतीय भाषाओं की जननी माना जाता है और यह भारत में बोली जाने वाली प्राचीनतम भाषाओं में से एक है। गौरतलब है कि संस्कृत को कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के लिए सबसे अनुकूल वैज्ञानिक भाषा माना जाता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए बांग्लादेश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। विश्व पार्किंसन दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? Option A 10 April, option B 11 April, option C 12 April, option D 13 April. देखिए, विश्व भर में प्रत्येक वर्ष 11 अप्रैल को विश्व पार्किंसन दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिवस के आयोजन का प्राथमिक उद्देश्य आम लोगों को पार्किंसन रोग के बारे में जागरूक करना है। पार्किंसन एक ऐसी बीमारी है जिसमें तंत्रिका तंत्र लगातार कमजोर होता जाता है।
इस बीमारी का कोई इलाज उपलब्ध नहीं है। पार्किंसन के कारण चलने फिरने की गति धीमी पड़ जाती है और मांसपेशियां सख्त हो जाती है तथा शरीर में कंपन की समस्या पैदा हो जाती है। सामान्यतः 60 वर्ष से अधिक आयु के लोगों में पार्किंसन रोग के लक्षण दिखते हैं, किंतु यह रोग किसी भी उम्र में हो सकता है। शरीर में कंपन, जकड़न, शीथल, गतिशीलता, झुककर चलना, याददाश्त संबंधी समस्या और व्यवहार में बदलाव आदि इसके प्रमुख लक्षण हैं। यह मस्तिष्क में तंत्रिका कोशिकाओं को नुकसान पहुंचाता है, जिससे डोपामाइन के स्तर में कमी हो जाती है। डोपामाइन एक रसायन है जो मस्तिष्क से शरीर में व्यवहार संबंधी संकेत भेजता है। यद्यपि दवा रोगों रोग के लक्षण को नियंत्रित करने में मदद कर सकती है, किंतु इस रोग को पूरी तरह से ठीक नहीं किया जा सकता है। आंकड़ों की माने तो दुनिया भर में लगभग 10 मिलियन लोग इस बीमारी से पीड़ित हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी 11 अप्रैल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कौन से मंत्री द्वारा हाल ही में नई दिल्ली में महिला सशक्तिकरण से संबंधित अखिल भारतीय तकनीक शिक्षा परिषद के लीलावती पुरस्कारों को वितरण किया? ऑप्शन ए स्वास्थ्य मंत्री द्वारा, ऑप्शन बी शिक्षा मंत्री, ऑप्शन सी गृह मंत्री, ऑप्शन डी शिक्षा मंत्री। देखिए, केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने जो है हाल ही में नई दिल्ली में महिला सशक्तिकरण से संबंधित अखिल भारतीय तकनीक शिक्षा परिषद के लीलावती पुरस्कारों का वितरण किया। लीलावती पुरस्कार अखिल भारतीय तकनीक शिक्षा परिषद की एक पहल है, जिसका उद्देश्य जिसका उद्देश्य जो है आपका अखिल भारतीय तकनीक शिक्षा परिषद के अनुमोदित संस्थानों द्वारा महिलाओं के बीच समानता और निष्पक्षता को बढ़ावा देने हेतु किए जा रहे प्रयासों को मान्यता प्रदान करना है। इस पुरस्कार का विषय महिला सशक्तिकरण है और इसका लक्ष्य स्वच्छता, स्वास्थ्य और पोषण जैसे मुद्दों पर जागरूकता बढ़ाने के लिए पारंपरिक भारतीय मूल्यों का उपयोग करना है। इस इस पुरस्कार के माध्यम से अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद साक्षरता, रोजगार, प्रौद्योगिकी, ऋण, विपणन, नवाचार, कौशल विकास, प्राकृतिक संसाधन और महिलाओं के अधिकार जैसे मुद्दों के बारे में जागरूकता पैदा करने का प्रयास कर सकता है। प्रत्येक उपश्रेणी में तीन शीर्ष तीन विजेताओं को प्रमाण पत्र के साथ साथ पुरस्कार राशि से सम्मानित किया जाएगा। प्रथम पुरस्कार विजेता को एक लाख रुपए, दूसरे विजेता को पचहत्तर हजार रुपए और तीसरे विजेता को पचास हजार रुपए की पुरस्कार राशि प्रदान की जाएगी। इस पुरस्कार का नाम बारहवीं शताब्दी में भारतीय गणितज्ञ भास्कर द्वितीय द्वारा रचित पुस्तक लीलावती के नाम पर रखा गया है। लीलावती भारतीय गणितज्ञ भास्कर द्वितीय की बेटी का नाम था। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी शिक्षा मंत्री। तो ये थे आज के करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Have a nice day. Take care.